अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? My name is Anam Rabbani and I am your teacher of Social Studies for Class 4. बच्चों, आज हमने शुरू करना है chapter number 10, that is our past. तो चलिए शुरू करते हैं। बच्चों, आज हमने पढ़ना है अपने पास्ट के बारे में। तो हम शुरू करेंगे एंशिएंट साइट से। एंशिएंट का मतलब होता है कि बहुत पुरानी और साइट्स का मतलब होता है जगह। Many ancient sites all over Pakistan, यानी कि पूरे पाकिस्तान में बहुत सी एंशिएंट साइट्स मौजूद हैं जो कि बहुत पुरानी हैं। उनमें से कुछ हैं Moherjo Daro, Harappa और Taxila. ये जो तीन साइट्स हैं ये सबसे ज़्यादा फेमस हैं इस वक्त। They are the ancient sites, ये बहुत पुरानी है और इनसे बहुत सी पुरानी चीज़ें अभी तक निकाली जा चुकी हैं जो कि म्यूजियम्स में रखी जाती हैं। Archaeologists have found an even older site at Mehrgarh, Rahman Dheri and Kot Diji. अब archaeologists क्या होते हैं? बच्चों, आर्कियोलॉजिस्ट हम उन लोगों को कहते हैं जो इन पुरानी पुरानी जगहों पर जाके पुरानी चीज़ें देखते हैं, निकालते हैं, उनको स्टडी करते हैं और फिर हमें हमारी हिस्ट्री के बारे में बताते हैं। ऐसे लोगों को हम आर्कियोलॉजिस्ट कहते हैं और ये जो स्टडी होती है इसको कहते हैं आर्कियोलॉजी। तो जो हमारे आर्कियोलॉजिस्ट हैं उन्होंने इन तीन साइट्स के अलावा मेहरगढ़, रहमान ढेरी और कोट डीजी, ये तीन साइट्स भी डिस्कवर की हैं। These sites tell us that a number of people lived here in the past. अब इन साइट्स पर जाने से या इनके बारे में पढ़ने से हमें क्या पता लगता है? हमें पता लगता है that a number of people lived here in the past, यानी कि हमारे पास्ट में कोई ना कोई था जो यहाँ पे रहता था, लोग थे जो यहाँ पे रहते थे, जिंदगी गुजारते थे। शायद वो हम जैसे नहीं थे या शायद वो हम जैसे ही थे। ये पता लगता है जब आर्कियोलॉजिस्ट ग्रेजुअली किसी साइट पे जाके उस साइट को डिस्कवर करना, उसके बारे में पढ़ना, उससे डिफरेंट चीज़ें निकालना, उनको म्यूज़ियम में रखना और उनके बारे में लोगों को बताना, जब ये सारा प्रोसेस होता है तो इससे पता लगता है कि किसी भी एंशिएंट साइट पे किस तरह के लोग रहते थे, उनका रहन सहन किस तरह का था।
हमारे से उनका रहन सहन मिलता था या नहीं मिलता था। बच्चों, अब हम पढ़ने लगे हैं the Indus valley civilization के बारे में। तो सबसे पहले तो ये बात कर लेते हैं कि what is a civilization. Civilization हम कहते हैं किसी सोसाइटी को, उसके कल्चर को और एक पर्टिकुलर टाइम में, एक पर्टिकुलर एरा में जिस तरह वो लोग रहते थे, इस सब को हम कहते हैं civilization. There was an advanced civilization around the plains of River Indus. River Indus, you can see on your screens, इसके अराउंड एक एडवांस्ड सिविलाइजेशन रहती थी। अब हम उसको एडवांस्ड क्यों कह रहे हैं? हम उसको एडवांस्ड इसलिए कह रहे हैं क्योंकि उन वक्तों के हिसाब से वो सिविलाइजेशन बहुत एडवांस थी, यानी कि वो बहुत से ऐसे काम करते थे जिनकी आप उनसे उम्मीद नहीं कर सकते थे क्योंकि वो बहुत पहले की बात थी। तो उस वक़्त एडवांस होना या कोई टेक्निक्स यूज़ करना, कोई टूल्स यूज़ करना, ये बहुत बड़ी बात थी। इसलिए हम इस सिविलाइजेशन को एडवांस सिविलाइजेशन कह रहे हैं and it lived around river Indus, और इसीलिए it is called Indus Valley Civilization. अब हम पढ़ते हैं कि how was the Indus Valley Civilization. People were ahead for that time. फिर वही बात, यानी कि उस वक्त के जो लोग थे वो अपने वक्त से भी आगे का सोचते थे, अपने वक्त से आगे एक्ट करते थे। यानी कि अगर हम ये सोचें कि बहुत पुराने वक्तों की बात है, उस वक्त तो ये भी नहीं होगा, वो भी नहीं होगा, ये भी नहीं कर सकते होंगे, वो भी नहीं कर सकते होंगे। जैसे हम आजकल देखते हैं कि बहुत ज़्यादा टेक्नोलॉजी एडवांस होती जा रही है, पुराने वक्तों में इतनी नहीं थी, लेकिन ये एक पुरानी सिविलाइजेशन होने के बावजूद भी अपने वक्तों में काफ़ी एडवांस थी। यूज्ड व्हील्स, यानी कि वो व्हील्स यूज़ करते थे, मेड पॉट्स, बर्तन बनाते थे, things out of metals such as copper, और मेटल की चीज़ें बनाते थे। फॉर एन एग्जांपल कॉपर से डिफरेंट चीज़ें बनाते थे। मेड क्लॉथ, इसके अलावा वो कपड़ा भी बनाते थे। Harappa in Punjab and Mohenjo Daro in Sindh. We can see ruins of Indus Valley Civilization at these places. Harappa Punjab में है और Moherjo Daro सिंध में है, तो हम इन दोनों में ruins of Indus Valley Civilization देख सकते हैं। And Mohenjo-daro is also called as mound of the dead. अब मून क्या होता है?
अगर किसी चीज़ का एक पाइल इकट्ठा हुआ हुआ हो तो हम उसको मूंड कहते हैं। तो Moherjo Daro जिसका अब नामो निशान नहीं रहा, वहाँ पे अब कोई नहीं रहता, बस एक एंशिएंट साइट है, उसको मूंड ऑफ the dead भी कहा जाता है। ये अभी तक नहीं पता कि वहाँ पे जो लोग रहते थे उनके साथ क्या हुआ, वो कहाँ चले गए, कैसे डिस्ट्रॉय हुए, ये सब कुछ सर्च अभी चल रही है। Mohenjo-daro, we can still see the remains of houses, temples, granary, streets with drainage system, seals having inscriptions and symbols. अब अगर आप Moherjo Daro में जाओ तो आप कुछ इस तरह की चीज़ें देख सकते हो, जैसा कि रिमेन्स ऑफ हाउसेस, घर बने हुए हैं लेकिन अब उनमें कोई रहता नहीं है, ऑब्वियसली बहुत पुराने हो गए हैं, तो you can see their remains. Temples, granary क्या होती है? ग्रेनरी बच्चों हम एक ऐसी बिल्डिंग को कहते हैं जिसके अंदर जो गंदम आती है या कोई भी ऐसी फसल उसको सेव किया जाता था। यानी कि फॉर एन एग्जांपल अगर आपकी गंदम आई है, गंदम के दाने आपने देखे हुए हैं ना, और आपने उसको सेव करना है, वो बहुत बड़ी अमाउंट में है और आपने उसको बचाना है, तो जिस बिल्डिंग में बचा कर उनको रखा जाता था कि इन पर बारिश ना पड़ जाए, ज़्यादा धूप ना पड़ जाए, इनको कोई नुकसान ना पहुंच जाए, उस बिल्डिंग को ग्रेनरी कहते थे। तो जब आप Moherjo Daro जाओ तो आप ऐसी बिल्डिंग्स भी देख सकते हो। यानी कि बच्चों आप ये देखो कि इतने पुराने वक्तों का होने के बावजूद उस वक्त के लोगों के ज़हन में ये आइडिया था कि अगर हमने कोई फसल बचानी है, उसको सेव करना है, उसको स्टोर करना है, तो उसके लिए भी हमें बिल्डिंग्स चाहिए, और इसके लिए उन्होंने बिल्डिंग्स बनाई। Seals having inscriptions and symbols. Inscriptions क्या होती हैं बच्चों? इंस्क्रिप्शंस हम कहते हैं कि अगर किसी सील के ऊपर, अगर किसी मोहर के ऊपर कोई चीज़ बनी हुई हो, कोई चीज़ लिखी हुई हो, खुदाई होकर लिखी हुई हो, तो उसको हम इंस्क्रिप्शन कहते हैं। तो Moherjo Daro में से archaeologists को ऐसी सील्स मिली जिन पे इंस्क्रिप्शंस भी थी और सिंबल्स भी थे। So what do they show? Historians still trying to work out their meaning. और हिस्टोरियंस अब भी तक कोशिश कर रहे हैं कि वो ये देखें कि उन सील्स पर जो इंस्क्रिप्शंस और सिंबल्स हैं उनका क्या मतलब है। वो ये मतलब इसलिए ढूंढ रहे हैं ताकि वो Moherjo Daro में जो लोग रहते थे उस सिविलाइजेशन के बारे में मज़ीद समझ सकें।
People of this civilization traded with neighbouring regions. अब ये भी कहा जाता है कि इस रीजन में रहने वाले लोग, इस सिविलाइजेशन के लोग अपने इर्द गिर्द के इलाकों से भी चीज़ें लेकर आते थे और अपने इलाके की चीज़ें उनको दे कर आते थे, यानी कि ट्रेड करते थे अपने इर्द गिर्द के रीजन से। तो ये कैसे पता चला कि वो ट्रेड करते थे? Fragments of cotton cloth made here have been found in present day Iraq. ये ऐसे पता चला कि जो कपड़ा Moherjo Daro और उस रीजन में बनाया जाता था उसके कुछ फ्रेगमेंट्स, उसके कुछ पार्ट्स छोटे-छोटे हमें एक इलाके में मिले, और अगर उस इलाके के बारे में देखा जाए तो that area is present day Iraq, यानी कि आजकल हम जिस जगह को इराक कहते हैं उस जगह से हमें मिले हैं फ्रेगमेंट्स ऑफ क्लॉथ जो कि प्रॉबेबली Moherjo Daro के लोगों ने बनाए थे। और अब बच्चों हमारा नेक्स्ट टॉपिक है the Aryans. Aryans were also a civilization. A large tribe from Central Asia, यानी कि they were a large tribe, एक बड़ा सा गिरोह from Central Asia. Central Asia कौन सी जगह है? आप अपने मैप्स पे देख लें, आपको समझ आ जाएगी कि सेंट्रल एशिया कौन सी जगह है। So they were a large tribe from Central Asia. वो वहाँ से ट्रेवल करते हुए आए थे, दे वर इन्वेडर्स। उस वक़्त ये बहुत आम बात थी कि आप किसी इलाके पे हमला करो फिर मूव ऑन कर जाओ। कभी-कभी लोग वहीं सेटल हो जाते थे जहाँ पे हमला करते थे, वहीं पे शादियाँ कर लेते थे, वहीं पे फैमिलीज़ को बढ़ाते थे, और कभी-कभी उस इलाके को छोड़कर आगे मूव ऑन कर जाते थे। Came into sub continent from north west, यानी कि Aryans sub continent में कहाँ से आए? They came from north west. अब हम मज़ीद थोड़ा कुछ देखेंगे कि Aryans किस तरह की ट्राइब थी और वो किस तरह की चीज़ें यूज़ करते थे। Used horses and chariots to travel fast, यानी कि वो घोड़ों पे सफ़र करते थे and they used chariots.
Chariots क्या होते हैं बच्चों? आप चैरियट्स की पिक्चर अपनी स्क्रीन्स पर देख सकते हैं। बेसिकली एक घोड़े के पीछे ट्रेवल करने के लिए एक बॉक्स सा लगा हुआ होता है जिसमें एक या दो बंदे पूरे आ जाते थे, so it was called chariots. और वो ये इसलिए यूज़ करते थे ताकि वो स्पीडीली एक जगह से दूसरी जगह जा सकें। Brought a new language, Sanskrit, यानी कि जब Aryans आए तो उन्होंने एक नई लैंग्वेज इंट्रोड्यूस करवाई, और वो कौन सी लैंग्वेज थी? It was Sanskrit. Sanskrit आज भी बोली जाती है, बहुत से लोगों को आती है और बहुत से लोग इसके बारे में जानते भी हैं। Then they were strong, active and lively, यानी कि Aryans किस तरह के लोग थे? दे वर स्ट्रॉन्ग, वो बहुत मजबूत थे, एक्टिव, एक्टिवली काम करते थे, सुस्ती नहीं थी उनमें, एंड लाइवली यानी कि बहुत जोश व जज्बे से काम करते थे। इसीलिए तो बच्चों उन्होंने sub continent में आकर sub continent पर इन्वेड किया और वो यहाँ पे सेटल होना शुरू हो गए, क्योंकि वो एक्टिव थे, वो लाइवली थे एंड they were strong. आपको घोड़ा चलाने के लिए या घोड़े पर सफ़र करने के लिए भी अच्छा खासा स्ट्रॉन्ग होना पड़ता है। देखने में तो बहुत आसान लगता है और बहुत अच्छा लगता है, लेकिन एक घोड़े को कंट्रोल करना, उस पर लंबे लंबे सफ़र करना, it is not at all easy. You really have to be strong for that. Over the next few centuries, many kingdoms were formed. अब Indus Valley Civilization के बाद, द Aryans के बाद बहुत सी सिविलाइजेशंस आईं, बहुत सी ट्राइब्स आईं और बहुत से किंगडम्स बने। ग्रेट बैटल्स फॉट और लोगों में आपस में लड़ाइयाँ हुई। अगर कहीं भी ज़्यादा लोग रहेंगे तो आपस में लड़ाइयाँ होंगी ही होंगी। कभी कभार वो छोटे लेवल की लड़ाइयाँ हैं, फॉर एन एग्जांपल अगर एक ट्राइब के लोगों में आपस में लड़ाई हो गई है तो शायद थोड़े छोटे लेवल की होगी, लेकिन अगर किसी जगह दो ट्राइब्स हैं या चार ट्राइब्स हैं और उनमें आपस में जंग लग जाती है तो वो फिर एक लार्ज स्केल वॉर होगी। तो जैसे जैसे इन्वेडर्स आते गए, जैसे जैसे वो ट्रेवल करते गए, वैसे वैसे जंगें भी लगती गईं। लोग लड़े किसी ख़ास रीजन में रहने के लिए, किसी ख़ास इलाके में रहने के लिए, लोग एक दूसरे से लड़ते रहे and there were many battles fought. Cities built and destroyed.
यानी कि बहुत से शहर बनाए गए और फिर डिस्ट्रॉय किए गए। फॉर एन एग्जांपल, अगर एक ट्राइब आई है, लेट से Aryans ही आए हैं और उन्होंने एक सिटी बिल्ड किया अपने अकॉर्डिंगली, अपने रहन सहन के अकॉर्डिंगली, जैसे उनको रहना पसंद था उन्होंने इमारतें बनाई, अपने रहने के लिए जगहें बनाई और मुख्तलिफ चीज़ें बनाई। लेकिन फिर उन पे हमला हो गया, कोई और सिविलाइजेशन आ जाती है, कोई और ट्राइब आ जाती है, उसने हमला कर दिया, तो वो लोग तो फिर अपने मुताबिक बनाएंगे ना चीज़ें, अपने मुताबिक घर बनाएंगे, अपने मुताबिक इमारतें बनाएंगे, अपने सिस्टम्स इंट्रोड्यूस करवाएंगे। तो ये सब कुछ वक्त के साथ साथ चलता रहा। एंड then rebuilt, यानी कि एक दफ़ा सिटी डिस्ट्रॉय हुआ, फिर बना, फिर किसी ने उसको तोड़ दिया, फिर बना, और ये सब कुछ चलता रहा। तो बच्चों, आज हमने जो कुछ पढ़ा है आपने उसको अच्छे से रिवाइज करना है। आपने मैप्स देखने हैं, आपने देखने हैं कि सेंट्रल एशिया कौन सा रीजन है, Aryans किस रीजन से सब continent में आए थे, क्या रूट था उनका। Aryans के बारे में और पढ़िएगा, अपनी Course बुक से हटकर भी पढ़िएगा, इंटरनेट से सर्च कीजिएगा, डिफरेंट इमेजेस देखिएगा, क्योंकि जब आप कोई चीज़ इमेजेस के थ्रू समझने की कोशिश करते हो तो वो ज़्यादा अच्छे तरीके से आपको समझ लगती है। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।